हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे Education with Sahil. तो दोस्तों आप लोग कैसे हैं? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो हम लोग डिस्कस करेंगे संधि। फ्रेंड्स, जो आपका एग्ज़ाम है, बीएड एंट्रेंस का एग्ज़ाम है 9 अगस्त को, इसमें आपके जो संधि से क्वेश्चंस हैं, दो क्वेश्चंस आएंगे। क्वेश्चंस कैसे आएंगे? एक तो डायरेक्ट आपसे पूछा जाएगा कि इसका sandhi-vichched क्या होगा, ठीक है। आपको sandhi-vichched करने के लिए क्वेश्चंस आएंगे और एक क्वेश्चन ये आएगा, आपको उसमें बताना होगा कि इसमें कौन सी संधि है, ठीक है। तो दो क्वेश्चंस ऐसे पूछे जाएंगे। तो आप लोग संधि को अच्छे से पढ़ के जाइएगा। अभी भी तीन दिन का समय है, रिवीजन करते रहें। अगर आप लोगों के पास रिवीजन करने की कोई बुक्स नहीं है तो आप लोग इस वीडियो को देखें, आपका पूरा रिवीजन संधि का हो जाएगा। आपको हंड्रेड परसेंट इसी में से क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, क्योंकि जो आपको लूसेंट की बुक होती है आपके एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंट उसी में से क्वेश्चंस आएगा, एक क्वेश्चंस भी बाहर नहीं जाने वाला है, चाहे वो जीके हो चाहे वो हिंदी हो। तो आपके सारे क्वेश्चंस लूसेंट से ही आएंगे। तो ध्यान से इस वीडियोस को देखिए, आपके स्कोर भी जितने हो तो आप लोग कमेंट करके बता दीजिएगा और टेस्ट को अच्छे से दीजिए। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, पहला क्वेश्चन है, दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को कहते हैं, ठीक है। दो वर्णों को मेल से होने वाले विकार को क्या कहते हैं? संधि कहते हैं, ठीक है। तो ये संधि का सबसे पहला क्वेश्चन है, तो आप लोग इसे अच्छे से याद कर लें, ठीक है। उसके बाद है संधि कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। संधि आप लोग पढ़ रहे हैं तो संधि भी आपको पता होना चाहिए कि कौन-कौन से संधि होती हैं। तो संधि तीन प्रकार की होती हैं। कौन-कौन से संधि होते हैं? पहला स्वर संधि हो गया, दूसरा व्यंजन संधि हो गया, तीसरा विसर्ग संधि हो गया। तो इन तीनों के नाम आपको याद होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, दयानंद में प्रयुक्त संधि का नाम है, ठीक है। आपको बताना है कि दयानंद में प्रयुक्त संधि का नाम क्या है। दयानंद में कौन सी संधि है? तो दयानंद में देखिए दीर्घ संधि है। इसी तरह से क्वेश्चंस आएंगे आपके एग्जाम में और उसमें आपको बताना होगा कि इसमें कौन सी संधि है, ठीक। नेक्स्ट है कपीस में प्रयुक्त संधि का नाम है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि कपीस में जो संधि है वो है दीर्घ संधि, ठीक। उसके बाद है सदैव, ठीक। सदैव में संधि कौन सी है? स्वर संधि है। इन सारे क्वेश्चन के आप लोग स्क्रीनशॉट लेते जाइए, जरूरी हो आप लोगों को तो रिवीजन करने के। वैसे भी आप रिवीजन करने का ज़्यादा टाइम नहीं आया तो आप लोग वीडियो को अच्छे से देखें। नेक्स्ट है, इनमें कौन स्वर संधि का उदाहरण है, ठीक है। स्वर संधि का उदाहरण इसमें से कौन सा आपको बताना है? संयोग, मनोहर, नमस्कार, पवन। तो जो भी स्वर संधि का उदाहरण हो आप लोग बताइए। तो देखिए इसमें से जो स्वर संधि का उदाहरण है वो है पवन, ठीक है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि निम्न निम्नांकित में से कौन सा शब्द वृद्धि संधि का उदाहरण है, ठीक। इसमें से वृद्धि संधि का उदाहरण आपको बताना है, ठीक। तो वृद्धि संधि का जो उदाहरण है वो है गुरुपदेश, ठीक। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से दीर्घ संधि युक्त पद कौन सा है, ठीक। दैत्यारी आपका दीर्घ संधि युक्त पद है। नेक्स्ट पवित्र में प्रयुक्त संधि का नाम है, ठीक। पवित्र में जो है ना अयादि संधि है, ठीक, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। सारे क्वेश्चंस किसी न किसी एग्जाम में आए हुए हैं। नेक्स्ट है इत्यादि, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इत्यादि का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो देखिए इत्यादि का सही sandhi-vichched होगा इति धन आदि, ठीक, टेन का डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इत्यादि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक क्वेश्चन ऐसे ही आएगा, ठीक, sandhi-vichched करने के लिए, तो आप लोग sandhi-vichched की थोड़ा प्रैक्टिस कर लीजिएगा। उसके बाद निरर्थक का सही sandhi-vichched है, निरर्थक का सही sandhi-vichched बताना है, तो इसका जो sandhi-vichched हो जाएगा निधन अर्थक, ठीक। धरेश का सही sandhi-vichched, तो इसका जो सही sandhi-vichched हो जाएगा धराधीन ईस, ठीक। उसके बाद निराशा का sandhi-vichched क्या होगा? निधन आशा, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक। उसके बाद आपका है महोष्ण का सही sandhi-vichched है, ठीक, महोष्ण का, तो इसका जो सही sandhi-vichched हो जाएगा महाधन उष्ण, ठीक। उसके बाद है आशीर्वाद, बहुत इंपॉर्टेंट है, आशीर्वाद का सही sandhi-vichched है आशीर्धनवाद, ठीक, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महेश का सही sandhi-vichched है, तो देखिए महेश का जो सही sandhi-vichched है महाधन ईस, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है सन्मति का सही sandhi-vichched है, तो सन्मति का सही sandhi-vichched है सतधन मति, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसको हम फटाफट जल्दी से देख लेते हैं। अन्वय का सही sandhi-vichched है, तो देखिए अन्वय का सही sandhi-vichched है अनुधन अय, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है परोपकार में प्रयुक्त संधि का नाम है, तो देखिए जो परोपकार में संधि है वो है गुण संधि, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, निम्नांकित में से कौन सा शब्द स्वर संधि का उदाहरण है? इसमें से आपको बताना है कि कौन सा शब्द स्वर संधि का उदाहरण है, ठीक। तो इसमें स्वर संधि का उदाहरण है मनवंतर, ठीक, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट है निश्चल का सही sandhi-vichched आपको बताना है, तो देखिए जो निश्चल का सही sandhi-vichched हो जाएगा निधन चल। तो फ्रेंड्स अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अभी का भी लाल कलर के बटन को दबाकर काला कर दें और बगल में घंटी वाली बटन को प्रेस कर दें, क्योंकि ऐसी ही वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मेरे चैनल के माध्यम से मिलेगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित शब्दों में से किसमें विसर्ग संधि है, ठीक, तो निश्चल में विसर्ग संधि है, ठीक, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। देखिए आप बीएड में आया हुआ था, ठीक है। सप्तर्षि का सही sandhi-vichched है, तो देखिए इसमें सप्तर्षि का सही sandhi-vichched आपको बताना है, तो सप्तर्षि का जो सही sandhi-vichched हो जाएगा सप्तधन ऋषि, ठीक, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये वाला सप्तर्षि का sandhi-vichched, बहुत एग्जाम में ये बार बार रिपीट हुआ करता है, तो आप लोग इसे अच्छे से रीड करके जाएं। उसके बाद है तपोवन में प्रयुक्त संधि का नाम है, ठीक, तपोवन में प्रयुक्त संधि का नाम है, विसर्ग संधि। ठीक, तपोवन में कौन सी संधि है? विसर्ग संधि। उसके बाद है स्वागत में प्रयुक्त संधि का नाम है। स्वागत में आपकी जो संधि है वो है यण संधि। ठीक, स्वागत का आपका संधि विच्छेद भी आना चाहिए, स्वाग स्वाधन आगतम। ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है दिगंबर में प्रयुक्त संधि का नाम है। ठीक, आपको बताना है कि दिगंबर में कौन सी संधि है। तो देखिए जो दिगंबर में संधि है वो है व्यंजन संधि। ठीक, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं बीएड 2000 में आया था ये क्वेश्चन और नेक्स्ट क्वेश्चन भी बीएड 2000 में आया था। नेक्स्ट ये है निम्नलिखित शब्दों में से किसमें स्वर संधि है। ठीक, इन चारों शब्दों में से आपको बताना है किसमें स्वर संधि है। ठीक, तो देखिए रजनीश में स्वर संधि है। ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे, प्रत्युपकार का सही sandhi-vichched है। ठीक है, प्रत्युपकार का सही sandhi-vichched आपको बताना है, तो फटाफट बताइए आप लोग। तो देखिए जो प्रत्युपकार का सही sandhi-vichched है वो है प्रतिधन उपकार। ठीक, ऑप्शन सी वाला प्रतिधन उपकार। नेक्स्ट है गायक का sandhi-vichched है। गायक का sandhi-vichched आपको बताना है। तो देखिए गायक का जो सही sandhi-vichched हो जाएगा वो हो जाएगा गय धन अक। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, अभिषेक का सही sandhi-vichched है। तो देखिए अभिषेक, अभिषेक का जो सही sandhi-vichched हो जाएगा ऑप्शन बी अभिधन शेख। ठीक है, इसमें आपको सा ध्यान में रखना है कि कौन सा सा होगा, तो इसमें जो आपका सा होगा सादा वाला सा होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है यद्यपि में प्रयुक्त संधि का नाम है। तो देखिए यद्यपि में जो प्रयुक्त संधि है वो है यण संधि। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। बहुत इंपॉर्टेंट है यद्यपि। नेक्स्ट ये रहा आपकी स्क्रीन पे कि निम्नलिखित शब्दों में से किसमें स्वर संधि है। ठीक है, इनमें से आपको बताना है कि कौन से शब्द में स्वर संधि है। तो देखिए महोदधि, इसमें जो है ना स्वर संधि है। पवित्र का सही sandhi-vichched है, पवित्र का सही sandhi-vichched आपको बताना है। ठीक है, तो पवित्र का जो सही sandhi-vichched हो जाएगा पोधन इत्र। ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, मनोयोग का सही sandhi-vichched है। ठीक है, मनोयोग का सही sandhi-vichched जो हो जाएगा मनःधन योग। ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि प्रत्येक का सही sandhi-vichched है, आपको बताना है प्रत्येक में। ठीक, प्रत्येक में सही sandhi-vichched क्या हो जाएगा, तो प्रत्येक का सही sandhi-vichched हो जाएगा प्रतिधन एक। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। गिरीश का सही sandhi-vichched है। ठीक है, गिरीश का सही sandhi-vichched क्या होगा, गिरीश का जो सही sandhi-vichched हो जाएगा गिरिधन ईश, ठीक है। मात्रा आपको याद रखनी, बड़ी ई रहेगी, ठीक है, गिरिधन ईश। उसके बाद नायक में प्रयुक्त संधि का नाम है, तो देखिए जो नायक में प्रयुक्त संधि है वो है अयादि संधि, ठीक है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, चंद्रोदय में प्रयुक्त संधि का नाम है, ठीक है। चंद्रोदय में प्रयुक्त संधि आपको बताना है, ठीक है। तो चंद्रोदय में जो प्रयुक्त संधि है वो है गुण संधि, ठीक है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक। इन सारे क्वेश्चन को आप लोग याद कर लीजिएगा रिवीजन के लिए। उसके बाद है यशोदा में प्रयुक्त संधि का नाम है, ठीक। यशोदा में जो प्रयुक्त संधि है वो है विसर्ग संधि, ठीक है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि निम्नलिखित में एक शब्द संधि की दृष्टि से अशुद्ध है, उस शब्द का चयन कीजिए, ठीक है। इसमें आपको अशुद्ध बताना है, ठीक है। तो इसमें जो अशुद्ध है तदोपरांत, ठीक है, ऑप्शन डी इसमें संधि की दृष्टि से अशुद्ध है तो वो शब्द है तदोपरांत। नेक्स्ट है अभ्युदय शब्द में कौन सी संधि है? अभ्युदय में कौन सी संधि है? तो देखिए इसमें जो संधि है वो है यण संधि, ठीक। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है कि स्वर संधि के कितने भेद होते हैं, ठीक। स्वर संधि के जो भेद होते हैं वो होते हैं पांच होते हैं। कौन कौन होते हैं वो भी आपको पता होना चाहिए। तो मैं आपको बताता हूँ कि स्वर संधि के कितने भेद होते हैं और कौन कौन से होते हैं। जो पहला हो जाएगा दीर्घ संधि, और दूसरा गुण संधि, और तीसरा वृद्धि संधि, चौथा यण संधि और पांचवा जो है आयादि संधि, ठीक है। तो यही स्वर संधि के भेद हैं, पांच आपको याद रखने हैं। कौन कौन से हैं वो भी आपको पता होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे कि स्वर संधि का उदाहरण कौन सा है, ठीक। इसमें आपको बताना है स्वर संधि का उदाहरण कौन सा है, ठीक। तो इसमें जो स्वर संधि का उदाहरण है रत्नाकर, ठीक, रत्नाकर, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है व्यर्थ शब्द में किन वर्णों की संधि हुई है, ठीक है। व्यर्थ शब्द में किन वर्णों की संधि हुई है आपको बताना है, ठीक है। तो इसमें जो, ठीक है, जब sandhi-vichched पता किया जाता है तो इसका संधि पहले किया जाता है, ठीक। तो उसी को आपको बताना है। तो ई धन आ, व्यर्थ का जब हम sandhi-vichched करेंगे ना तो पहले ई निकलेगा, उसके बाद लास्ट में क्या निकलेगा, आ, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है घुड़दौड़ का सही sandhi-vichched है। तो देखिए घुड़दौड़ का सही sandhi-vichched है ऑप्शन सी घोड़ा धन दौड़, ठीक है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट है महोदय का सही sandhi-vichched है, ठीक है। महोदय का सही sandhi-vichched है महाधन उदय, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा तन्मय का सही sandhi-vichched है, क्या बताना है? तन्मय का सही sandhi-vichched है। तो देखिए जो तन्मय का सही sandhi-vichched है इनमें तत्धनमय, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट है उद्धरण का सही sandhi-vichched है। क्या बताना है आपको? उद्धरण का सही sandhi-vichched है। तो इसका जो सही sandhi-vichched है उतधन हरण, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, तेजोमय का सही sandhi-vichched है। तो तेजोमय का जो सही sandhi-vichched है वो है ऑप्शन सी, यानी कि तेजः धन मय, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है राकेश का सही sandhi-vichched है। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि राकेश का सही sandhi-vichched क्या है। तो देखिए जो राकेश का सही sandhi-vichched है वो है राका धन ईस, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि निरोग में प्रयुक्त संधि का नाम है। ठीक है, आपको बताना है इनमें से कि निरोग का किस संधि का उदाहरण है। ठीक है, तो देखिए विसर्ग संधि का। ठीक है, निरोग में जो संधि है वो है विसर्ग संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, निर्जन में प्रयुक्त संधि का नाम है। ठीक है, निर्जन में कौन सी संधि है? ठीक है, इसमें जो संधि है इसमें भी विसर्ग संधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, वातानुकूल का सही sandhi-vichched है। क्या बताना है? वातानुकूल का सही sandhi-vichched है। तो इसमें जो sandhi-vichched होगा इसका वात धन अनुकूल। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन यह रहा कि ब्रह्मास्त्र का सही sandhi-vichched है। ब्रह्मास्त्र का सही sandhi-vichched है तो ब्रह्माधन अस्त्र, ठीक है, इसका सही sandhi-vichched है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, उच्छ्वास का सही sandhi-vichched है। उच्छ्वास का सही sandhi-vichched है उतधन श्वास, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, प्रत्युत्तर का सही sandhi-vichched है। ठीक है, प्रत्युत्तर का सही sandhi-vichched है। ठीक है, इसका जो सही sandhi-vichched है प्रतिधन उत्तर। ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, नमस्ते का सही sandhi-vichched है। तो देखिए जो नमस्ते का सही sandhi-vichched है नमः धन ते, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। देख सकते हैं बीएड 2004 में क्वेश्चन ये आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, संतोष का सही sandhi-vichched है। आपको बताना है इनमें से कि संतोष का सही sandhi-vichched कौन सा है। तो देखिए जो संतोष का सही sandhi-vichched है समधन तोष, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट है उज्जवल का सही sandhi-vichched है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि उज्जवल का सही sandhi-vichched क्या है, उत धन ज्वल हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, विश्वमित्र का सही sandhi-vichched है। तो देखिए जो विश्वमित्र का सही sandhi-vichched है वो है विश्व धन अमित्र। ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये वीडियो कैसा लगा, आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। फ्रेंड्स अगर ये वीडियो हमारा पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को शेयर करें अपने एसटीडी ग्रुप में। फ्रेंड्स अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। उससे क्या होगा कि मेरी जब भी न्यू वीडियो आएगी या बीएड से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन आएगी तो आपको मेरे चैनल के माध्यम से सबसे पहले जानकारी मिल सकेगी। तो फ्रेंड्स, आप लोगों की क्या राय है कि 9 अगस्त को एग्ज़ाम होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? अभी भी मैंने कम्युनिटी टैब पे डाला था कि एग्ज़ाम 9 अगस्त को होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपनी अपनी राय बताएं कि ये जो एग्ज़ाम है 9 अगस्त को होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। प्लीज़ प्लीज़ अपनी रिप्लाई ज़रूर दीजिए। Okay, bye, take care, subscribe करना ना भूलिएगा।